दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का cricket साझेदारी के एक और नए वीडियो में और मैं आया हूँ बहुत सारी इंटरेस्टिंग खबरों के साथ। और ऑब्वियसली कल आप सबने देखा होगा भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पहले टी ट्वेंटी आई वाइजैग में हरा कर पहला टी ट्वेंटी आई जीत लिया है और एक शून्य की इस सीरीज में बढ़त ले ली है। बट खबरें क्या क्या है, देखिए मेरे पास आईपीएल से जुड़ी कुछ खबरें, मेरे पास कोचिंग स्टाफ के रिलेटेड कुछ खबरें और एक खबर मुझे future of T twenty I cricket, Indian T twenty I cricket के हिसाब से भी uh, एक खबर है। तो आप सबको मैं वो सारी चीज़ें एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले मैं आता हूँ Rahul dravid पर। Rahul dravid आप सबको आपने देखा ही होगा, जिन जिन लोगों ने पहला टी ट्वेंटी आई मैच देखा है उन सबको पता ही होगा कि VVS laxman उस टीम के साथ एज अ कोच ट्रैवल कर रहे हैं। अब ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि Rahul dravid का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 2023 WORLD CUP तक का था, यानी कि जहाँ जब तक भारत 2023 WORLD CUP में जिंदा था तब तक उनका कॉन्ट्रैक्ट भी जिंदा था। बट जैसे ही भारत फाइनल में हारा उस दिन ऑब्वियसली 19 नवंबर को उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो गया। तो अब Rahul dravid as per a BCCI source ऐसा कहना है कि Rahul dravid क्योंकि इतना ट्रैवल होता है, उनकी फैमिली बैंगलोर में है, तो वो इतना ज़्यादा ट्रैवल नहीं करना चाहते हैं। और ऑलरेडी उन्होंने जब इतने साल cricket खेली उसके बाद अब कोच है, इतना ज़्यादा ट्रैवल है कि वो फैमिली को शायद टाइम नहीं दे पा रहे। तो वो कह रहे, Rahul dravid का कहना है ऐसा एज अ सोर्स कह रहे हैं कि NCA का चीफ रहना मैं ज़्यादा अच्छा पसंद करूँगा, मैं यंगस्टर्स को वहाँ पर ग्रूम भी कर सकता हूँ और मुझे फैमिली के साथ रहने का वक्त भी मिलेगा बैंगलोर में, और जो कि मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत बात नहीं है और ये अच्छी चीज़ है। Rahul dravid अगर वापस कुछ भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर इंडियन टीम को तो बहुत अच्छी चीज़ है। वैसे उसी रिपोर्ट में ये भी लिखा गया था कि Rahul dravid हो सकता है कि फुल टाइम कोच ना रहे बट इम्पोर्टेंट असाइन असाइनमेंट्स में वो भारतीय टीम का हिस्सा रहे, यानी कि हो सकता है उस दल में के साथ वो ट्रैवल करे अगर बड़ा टूर्नामेंट आ रहा हो तो। आ, ये पहली खबर थी। दूसरी खबर ये थी आईपीएल के रिलेटेड कि बेन स्टोक्स को रिलीज कर दिया है चेन्नई सुपर किंग्स ने, ठीक है। दूसरी बड़ी खबर ये सुनने में आ रही है कि मतलब ये तो चले कंफर्म में, पहले मैं कंफर्म वाली बता देता हूँ। देवदत्त पडिक्कल की जगह trade हो गया है, यानी कि राजस्थान रॉयल्स से देवदत्त पडिक्कल लखनऊ सुपर जायंट्स चले गए और लखनऊ सुपर जायंट्स से आवेश खान राजस्थान रॉयल्स पहुंच गए वापस। अब दूसरा आपके लिए क्या खबर है, 19 दिसंबर को होने वाला है एक बहुत मेगा ऑक्शन। मतलब मेगा ये प्लेयर्स वाइज नहीं कि बहुत सारे खिलाड़ी रिलीज हो जाएंगे, मेगा इसलिए क्योंकि दुबई के कमाल के you know जगह पर होने वाला है जहां पर BCCI इसको स्केल कर रहा है और दिखा रहा है कि भाई दुनिया की टॉप लीग में से एक आईपीएल आता है। उनके अलावा देखिए चेन्नई सुपर किंग्स की बात करूँ, बेन स्टोक्स रिलीज हो रहे हैं, अंबाती रायडू रिलीज हो रहे हैं, ड्वेन प्रिटोरियस भी रिलीज हो रहे हैं और सिसांदा मगाला के साथ साथ काइल जेमिसन भी रिलीज हो रहे हैं। तो कम से कम 30 करोड़ का बजट CSK ऐड करने वाला है। By the way Sam Curran भी रिलीज हो रहा है पंजाब किंग्स की तरफ से। क्या Chennai Super Kings Sam Curran को वापस लेकर आ सकता है अपनी टीम में? Let's see. Harry Brook, Sam Curran, Tim Southee और लॉकी फर्ग्यूसन भी रिलीज होंगे। आ, हो सकता है शार्दुल ठाकुर भी कोलकाता नाइट राइडर्स रिलीज कर दे। आंद्रे रसल रिटेन होंगे, ये भी आप सबको बता देता हूँ। उसके बाद हाँ, इस बार आईपीएल ऑक्शन मज़ेदार होगा क्योंकि WORLD CUP में कुछ ऐसे ओवरसीज स्टार्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा किया और इस बार आईपीएल में आपको दिखेंगे, जैसे कि डैरिल मिचेल है, रचिन रविंद्रा है, आ, उनके अलावा मिचेल स्टार्क इस बार ऑक्शन में दिखेंगे, सैम करन का नाम मैं ऑलरेडी ले चुका हूँ, उनके अलावा Travis Head, the final hero, the hero of the final, final hero थोड़ा अजीब लगेगा, बट वो भी इस आईपीएल ऑक्शन में हिस्सा लेंगे। कौन सी टीम लेती है, लेट्स सी. आईपीएल स्टार्ट होने वाला है जी मिड मार्च में, uh, क्योंकि उससे पहले I think England, India England की 5 मैच की टेस्ट सीरीज है जो 11 मार्च को ख़त्म होती है। तो हो सकता है एंडिंग मतलब लास्ट वीक ऑफ मार्च ही ज़्यादातर मुझे ऐसा लगता है कि होगी uh, ये मैचेस। बाय द वे अभी तक uh, ये कोई ज़्यादा चीज़ें हमें पता नहीं चली है, इतनी चीज़ें ज़रूर पता चली है। तो ये हो गई दूसरी खबर। तीसरी खबर क्या है? तीसरी खबर मेरे पास ये है कि विराट और रोहित का फ्यूचर क्या है टी ट्वेंटी CRICKET में। विराट और रोहित क्या टी ट्वेंटी CRICKET खेलते हुए नजर आएंगे या फिर एक young team led by HARDIK PANDYA T twenty WORLD CUP खेलने जाएगी? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब सारे cricket, Indian cricket फैंस ढूंढ रहे हैं, इवन वर्ल्ड CRICKET फैंस ढूंढ रहे हैं और शायद विराट और रोहित भी ढूंढ रहे हैं कि हमारा क्या होगा। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि शायद इंडियन टीम मैनेजमेंट ने जब 2022 टी ट्वेंटी WORLD CUP के बाद सिलेक्टर्स और मैनेजमेंट ने ये सोचा था कि भाई अब एक यंग कप्तान HARDIK Pandya को हम लीडरशिप रोल दे देते हैं और रोहित विराट से शायद आगे बढ़ते हैं टी ट्वेंटी CRICKET में। आ, उसके बाद अगर आप मुझे, मुझ, मुझसे पूछे, ऐसी कोई भी खबर कि विराट रोहित को अब कंसिडर नहीं किया जाएगा टी ट्वेंटी के लिए, ये सिर्फ खबरों के ज़रिए हमें रिपोर्ट्स के ज़रिए पता चलता है। BCCI के तरफ से ऑफिशियल कोई मीडिया रिलीज या प्रेस रिलीज नहीं की गई है उसके बारे में, ना ही कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। बट अब क्योंकि सिलेक्शन कमेटी चेंज हो गई है और मैनेजमेंट भी नहीं आ चुकी है, VVS LAXMAN लेड मैनेजमेंट आ चुकी है, कप्तान HARDIK Pandya इंजर्ड है, तो अब बहुत सारे सवाल है कि टी ट्वेंटी में कप्तान कौन है। अगर अभी तक आप हार्दिक को देख रहे थे, हार्दिक तो अब सीधा आईपीएल में आ रहे हैं, तो अब आप किसको ग्रूम कर रहे हो? क्या वो केएल राहुल हो रहे होंगे? केएल राहुल को भी आपने बाहर कर दिया था, ड्रॉप कर दिया था, क्या उनको आप वापस लेकर आ रहे हो साउथ अफ्रीका सीरीज में? ये बहुत सारे सवाल है। विराट रोहित का फ्यूचर क्या है? मेरे हिसाब से विराट रोहित दोनों को ये बता दिया गया है BCCI की तरफ से कि आप टी ट्वेंटी CRICKET खेलना चाहते हो कि नहीं, वो आपका निर्णय है। BCCI के सोर्स, ऑब्वियसली सोर्स से ही खबर आती है और मेरे पास तो कोई सोर्स है नहीं, मैं तो सिर्फ कोट कर सकता हूँ उन सबको। तो एक और सोर्स ने ये भी बताया कि रोहित विराट अगर खेलना चाहते हैं टी ट्वेंटी तो रोहित कप्तान होंगे, विराट उस टीम का हिस्सा होंगे, और अगर रोहित विराट नहीं खेलना चाहते टी ट्वेंटी तो हम उन्हें कंसिडर नहीं करेंगे और HARDIK Pandya को वो कप्तानी सौंप देंगे। बट यार मेरा मानना यह है कि टी ट्वेंटी CRICKET शायद आप छोड़ दीजिए यंगस्टर्स के लिए। रोहित विराट वनडे में इतना अच्छा कर रहे हैं, टेस्ट में इतना अच्छा कर रहे हैं, 2025 चैंपियंस ट्रॉफी आ रही है, शायद उनके करियर को प्रोलोंग ही करे अगर वो तीनों फॉर्मेट्स खेलते हैं, शायद मुश्किल हो सकती है वर्कलोड मैनेज करना। रोहित भी अब 36 37 के, विराट 34 35 के, हालांकि विराट की फिटनेस अलग लेवल की है, बट मेरे हिसाब से यार अब एक फॉर्मेट आप यंगस्टर्स को दे सकते हो। आप इन बंदों सूर्य कुमार यादव, यशस्वी जायसवाल, RINKU SINGH, HARDIK Pandya, इन सब के लिए छोड़ दीजिए। मैं तो इवन केएल राहुल को भी टी ट्वेंटी टीम में लाने के पक्ष में नहीं हूँ। शुभमन और यशस्वी जायसवाल मेरे openers T twenty world cup के लिए है। अब ऑब्वियसली मेरे ओपनर्स है वो, भी इसका मतलब ये नहीं कि सिलेक्टर्स के ओपनर वो हो। और ऑब्वियसली केएल राहुल और विराट और रोहित के फैंस चाहेंगे कि वो खेलें, बट शायद अब टी ट्वेंटी CRICKET एक नई अप्रोच है, आप छोड़ दीजिए यंगस्टर्स के लिए। अब बाकी देखते हैं क्या होता है। आ, मैं तो मेरी राय थी, बट अगर आपको सारी खबरें और आ, मेरी बातें पसंद आई हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। CRICKET साझेदारी के साथ साझेदारी जोड़ लीजिए। Thank you, take care and bye bye. मिलते हैं अगले वीडियो में। India versus Australia second T twenty I का करेंगे प्रीव्यू।